स्लाव आलेगूम जी आज मैं आपको सिकारियं जी बटन स्कॉच का हलवा बनाना यह भी जो है पंकिन का ही एक जात का होता है तो मुझे पंकिन नहीं मिला था तो मैं यहां पर बटन स्कॉच इसमाल करही हूँ आपको दिखाने के लिए अग है एक मेने छील करके आपको दिखा दी है, तक्रीबन आपने इतना लेना है कि ये छिलने के बाद इसका वजन जो है कम असकम 2 kg होना चाहिए, 2 kg आफ्टर आपने इसको छील लिया है, तो एक अभी छीलने वाला एक कर दी है, चीनी आपको चाहिए होगी, तक्रीबन 1 cup भर कर चाहिए होगी, अगर हमें कम लगेगी है, मौराट कर लेंगे, 1 cup फिलहाल भर कर हमें चाहिए, लाइची पाउडर, 1 teaspoon हीट फूल, तास ग्रीन काडमों पाउडर, और साथी नट्स आप अपनी मर्जी के टाल सकते हैं, मैं वालनुट्स का इस्तमाल कर रही हूं, और बदाम यानी आमंड्स का, यह तकरीबन चाहिए होगे, 15-20 वालनुट्स आप आमंड्स आप आपने आमंड्स आपने इस्तमाल कर लेना है, को तक आप या देसी घी में जादा मज़धार बनती है, अगर आपको कोई हるड्स प्रॉबल्म है, तो तो प्लीज बना सकते हैं, कि मैं आज देसी की का इसतमाल कर रही हूं, नीट वन कप अफ देसी घी और यह मेरा होमेड्ट खोआ है, 250g आपको यह चाहिए होगा और इंशाला मैं आपको यह मेरा 3rd recipe यह खोय की तो मैं आपको बताऊंगी किस तरह बनता है तो 250g आपको खोया चाहिए होगा नेक्स मैं आपको दिखाती हूँ हमने क्या तरह देखलें कि मैंने घी जो है बीच में हांडी मिल्ट कर रही हूँ साथ ही आप यहां पर देखलें कि मैंने बटन स्कॉष्च जो है इसको मैंने ग्रेट कर लिया हूँ है make sure कीजिए कि अब जब भी कदू लें किसी किसम का अंदर से वो pink होना जब आप green oil लेंगे वो बहुत ही उसका लंबा procedure होता है और क्योंकि लोगों के पास time नहीं होता आप बच्चे घर पे हैं, jobs पे जाना है, uni है, college है so make sure it's the orange one, यह बहुत जल्दी पकता है और इसका जाइका भी बहुत अच्छा होता है instead of the white, जो greenish सा होता है तो जनाब यह हो गया, grate हो गया, गी यहाँ पर गरम हो गया, इसमें आप लाइची पाउडर अट कर रहे है और लाइची पाउडर आट करने के साथ ही, इसे आप हलका सा मिक्स करेंगे और मिक्स करने के साथ ही, आपने इस गरम घी के अंदर, जो हमने ग्रेट किया हुआ, हमारा बटन स्कॉश है, वीश में डाल लेंगे और आपने इसको अच्छी तरह पहले भून लेना है, और दो से चार मिनट आप इसको पहले भूनेंगे और गूलने के बाद आपने इसको लो टू मीडियम पे रखकर अच्छी तरह कोख करना है, और प्लीज साथ साथ इक में चम्चा जरू हिलाते रही है, ताके लगे ना, आप देखने है, मैं नॉंस्टिक पैन में बना रही हूं, प्यूकिक्ए जो हमारी देसी मिठाई होती यह काफी जल्दी लगने कंगा डर होता है, so after 5 minutes, low to medium and cook it well till the water dries, यहाँ पर आप देखलें कि 5 minutes के बाद जो है, 5-6 minutes के अंदर इसका color भी change होना शुरू हो जाता है, और यह साथ ही आप देखलें कि इतना soft भी हो रहा है, यहाँ पर आपने इसको low to medium पे रखकर, तक्रीबन 20 के लिए आपने इसको अच्छी तरह cook करना है और बीच बीच में आप चमचा भी प्लीज हलाते रहिए, तो बीच मिन तक इसको पहले cook कर लेए, अपर आप देखलें कि 20 minutes इसको हो चुके हुए, low to medium पर और देखें कि इतने खुबसूरा तरीके से यह साइडें भी छोड़ बीच में से absorb हो जाए सारा और dry हो जाए कि शुगर जोती है जैसे वो melt होती है तो वो पानी सा छोड़ती है, याप देख रहे हैं दोबारा यह फिर से किस तरह soft हो गया, यानि कि चीनी अपना पानी छोड़ी है, दोबारा low to medium पर रखकर आप इसको अब पानी ड्राइन तक याप देखं के लिए, अइसी तरह आप अपादाम डालेंगी, थोड़े सी अब रहने देंगे गानिशिंग के लिए और अख्रोट भी थोड़े से डाल pleas और थोड़े सी आप छोड़ दें अपने गानिशिंग के लिए, इसी अचछी तरह मिक्स कर लें, और मिक्स कनने के इसको आपने गर्मा गर्म सर्फ करना है तो यहां पर आपका जो है बटर स्कॉच नट हलवा तयार है तो इसे जारा एक से दो मिनिट और दे लिए ताके तमाम नक्स और गर्स में ची तरह मिक्स होड़ा दे लेंगे और जो मैं आप से काथ थोड़ा साफ खोया बचा कर रखे ताके आप इसके ओपर यह डेखरें जब मैमान आते है तो इनकी जो डेकोरेशन होती है चीजों की बहुत खास होती है क्योंके खाने से पहले आखे देखती है और अगर अगर आपकी आखे खुश नहीं है जो देख रही है तो यकीन जैने लिए इस वान फोगा थ्रू झाल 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 झाल